नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, लीवर की बीमारी होने से पहले शरीर से मिलते हैं ये सात संकेत, आइए जानते हैं इनके बारे में। छुट्टियों का मौसम है, ठंड है और लोग रम और ब्रांडी को अपना सहारा मानकर अपने दिन काट रहे हैं। पार्टियां भी जोर शोर से हो रही हैं, पर क्या कभी किसी ने ये सोचा है कि अक्सर सर्दियों के मौसम में दर्द की शिकायत क्यों हो जाती है? वैसे तो न इसका कोई तय मौसम है और ना ही तय शिकार, लेकिन लीवर की समस्या आसानी से किसी को भी हो सकती है। लीवर की बीमारी के पहले मरीज की बॉडी उसे कुछ सिग्नल देती है, क्या है वो, आइए जानते हैं। दर्द जो धीरे धीरे बढ़ता है। जी हाँ, लीवर पेट के ऊपरी हिस्से में होता है और अगर उस हिस्से में अक्सर दर्द होता रहता है तो ये लीवर की बीमारी के संकेत हैं। यह दर्द अक्सर हल्का होता है और लगातार होता रहता है। अगर तीखा दर्द हो रहा है और कभी-कभी होता है तो ये लीवर की बीमारी का संकेत नहीं है। जी हाँ, लीवर का काम होता है हमारे शरीर से टॉक्सिन हटाना। अब पुराने ज़माने में बेहतर खाने वाले या वो लोग जो खाने पीने को लेकर के थोड़ा सचेत रहते हैं, उनके लीवर के लिए काम आसान होता है। लेकिन फास्ट फूड और सोशल ड्रिंकिंग के शौकीन लोगों के लीवर को ओवर टाइम करना पड़ता है। जब पेट में हल्का दर्द शुरू हो जाए तो ये संकेत होता है कि लीवर टॉक्सिक हटाने की जगह इसका आदि हो गया है और खाना ठीक तरह से पच नहीं पा रहा है। ये अक्सर आगे बढ़कर लीवर में सूजन या फिर लीवर में पानी भरने जैसी समस्याओं को न्योता देता है। सूजन बढ़ना, जी हाँ, लीवर में कोई दिक्कत हो रही है ये इससे भी समझ आता है कि हाथ और पैर में सूजन बढ़ने लगती है। ये सूजन सिर्फ इसलिए नहीं बढ़ती क्योंकि लीवर एक दिन थोड़ा स्लो काम कर रहा है, बल्कि ये सूजन इसलिए भी होता है क्योंकि लीवर को रोज़ का काम करने में ज़्यादा तकलीफ होती है। निशान, जी हाँ, लीवर की समस्या वाले लोगों को आसानी से शरीर पर जगह-जगह नील पड़ जाते हैं। अगर शरीर पर बार-बार नील पड़ रहे हैं और ये पता भी नहीं है कि क्यों ये हो रहा है तो यकीनन डॉक्टर से संपर्क करने की ज़रूरत है। इसके अलावा अगर आसानी से खून निकल आता है तो भी ये लीवर के डैमेज होने के संकेत हैं। इसका मतलब है कि लीवर सही प्रोटीन नहीं बना पा रहा है और ब्लड क्लॉटिंग होने लग रही है। कोई एक्सरसाइज कर रहा है, खाना भी ठीक खा रहे हैं और वज़न बढ़ने का कोई ठोस कारण नहीं मिल रहा है तो जांच करवाना ज़रूरी है। पहला शक तो इसके लिए थायराइड पर जाएगा, अगर वो भी नहीं है तो यकीनन लीवर की कोई समस्या हो रही है। ऐसा अक्सर तब होता है जब इंसान काफ़ी ज़्यादा शक्कर, फैटी खाना या शराब पिए या फिर कोई ऐसी दवाई खा रहा हो जो लीवर पर सीधा असर करे। खुजली, जी हाँ, ये सुनने में भले ही अजीब लगेगा लेकिन है पूरी तरह से सच। लीवर की बीमारी के कारण शरीर में खुजली होना शुरू हो जाता है। स्किन पूरी तरह से आम दिखेगी लेकिन कुछ जगहों पर अचानक खुजली शुरू हो जाएगी। हालांकि ये कई अन्य बीमारियों के लिए भी कारगर होती है, यानी कि कारण होती है। थकान, आलस और थकान वैसे तो किसी भी इंसान के लिए ख़तरनाक है, लेकिन अगर बात करें लीवर की बीमारी की तो इंसान का एकदम से थकान शुरू हो जाता है, हल्की हरारत भी लगती है और हर समय थका हुआ महसूस होता है। पीलापन, जी हाँ, नाखून और आँखों का पीला होना इस बात का और इशारा होता है कि पीलिया हो रहा है और लीवर काफ़ी ख़राब स्थिति में पहुंच गया है। जी हाँ दोस्तों, तो ये वो कुछ एक कारण होते हैं जो कि आपको बता देते हैं कि आपका लीवर ख़राब होने लगा है, डैमेज होने लगा है। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।